चोरी करने वाली दो गैंग लगी पुलिस के हाथ, बताया कि अभी तक 26 चोरी की वारदाते कर चुके हैं अलवर से बड़ी खबर सामने आ रही है कि अरावली विहार थाना की पुलिस ने सुने मकान में चोरी करने वाले तो अलग-अलग गैंके तीन लोगों को गिरफतार किया है जब पुलिस ने आरोपियों से पूछताश की तो आरोपियों ने बताया कि वो अभी तक 26 चोरी की वारदातों को अंजाम दे चुके हैं पुलिस ने इनके कबजे से एक रोयल एंफिल्ड मोटर साइकल और इनके साथ ही तीन बाइक और अन्य सोने चांदी के जो जेवर हैं वो जब्त किये इस पूरे मामले पर थाना प्रभारी से बाचीत करने पर उन्होंने बताया कि आठ जन्वरी को तैसीलदार कोलोनी में स्थित एक सूने मकान में चोरी की वारदात होने का मामला दलज हुआ था उस पर अलवर शहर की पुलिस ने सदर के ग्रामिन छेत में हुई वारदात के संधर में पुलिस टीम ने जो भी जानकारी एक कत्रित की थी उस जानकारी को हासिल किया और एक तीम बनाई जानकारी हासिल कर चोरी की वारदात को अन्जाम देने वालों का उन्होंने डाटा तैयार किया और कुछ बदमाशों को चिनहित किया गया और उन पर सक्त निगरानी रखी गई इसके साथ ही पुलिस कर्मियों ने आरोपियों को गिरफतार करने के लिए साइकलोन सेल की तकनीकी सहायता ली इस दोरान DST टीम को सूचना मिली की तैसिलदार कोलोनी में के सूने मकान में चोरी करने वाले शक्ष काली घाटी के समीट चोरी करने की फिराग में रेकी करते घुम रहे हैं पुलिस टीम ने आरोपी अबई और इशाद दोनों को मोटर साइकल के साथ गिरफतार किया और इसके बाद पुलिस टीम ने कार्यवाही करते हुए चोर कादर खांको भी गिरफतार कर लिया जिससे पुष्टाश करने पर उसने बताया कि उसने नाबालिक के साथ मिलकर चोरी की पूरी वारदात को अंजाम दिया है जिस्से की पुष्टाश करने के बाद पुलिस ने नाबाली को निरुद किया और पुलिस ने पकड़े गए तीनों आरोपियों से अरावली थाना पुलिस ने चोरी किया हुआ सारा समान बरामत किया यह बदमाश दिन में सुने मकानों की रेकी करते और रात में उनका ताला तोड़ कर चोरी करने का काम करते थे